Hello my dear students, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं हूं आपकी science educator doctor Muskan and आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains में, जहां एजुकेशन मिलती है एकदम फ्री किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्व तक। Magnet Brains प्रोवाइड करता है एकदम free education and Hindi medium, English medium सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं। UP board, Bihar board, MP board, Rajasthan board, सब कुछ अवेलेबल है। आपको बस Magnet Brains के वीडियो से डेली अपडेटेड रहना है, फॉलो करना है, लाइक करना है और सब्सक्राइब करना है। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं class 7th का chapter 1, जो है nutrition in plants. इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे कि क्या होता है न्यूट्रिशन, ये न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, क्यों हमारी बॉडी को रिक्वायरमेंट रहती है, ये क्या करते हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में हम डिटेल में पढ़ेंगे। सो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में सबसे पहले हम पढ़ते हैं Mode of Nutrition के बारे में। तो आपको ये समझना है कि ये न्यूट्रिशन क्या चीज़ है। न्यूट्रिशन बहुत आसान है। जैसे कि हमारी मम्मा कहती है ना कि अच्छा खाना खाओ, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाओ, फ्रूट्स खाओ, पिज्ज़ा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक कम खाओ। क्यों स्टूडेंट्स? क्योंकि पिज्ज़ा, बर्गर और जो जंक फूड रहता है इसमें बहुत ही कम न्यूट्रिएंट्स रहते हैं। लेकिन उसी जगह अगर आप हेल्दी फूड खाओ, आप दाल खाओ, आप रोटी खाओ, आप सब्जी खाओ और आप सारे फ्रूट्स खाओ, तो आपको ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं। तो ये क्या चीज़ है इन फूड्स में जो जंक को और एक फूड को, हेल्दी फूड को अलग करते हैं? तो ये जो चीज़ है ये है न्यूट्रिएंट्स। कहते हैं ना healthy food includes high number of nutrients, लेकिन जंक में उतने ही कम न्यूट्रिएंट्स रहते हैं। तो न्यूट्रिशन और कुछ नहीं है, न्यूट्रिशन एक मोड है जिससे एक ऑर्गेनिज्म खाना खाता है और हमारी बॉडी उस खाने को यूटिलाइज करती है। जैसे कि अगर मैं बोलूं आपको कि आपको रोज एक एप्पल खाना चाहिए, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाने चाहिए, तो आपकी आईसाइट अच्छी होगी। तो मतलब अगर आप ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स खाओगे, आप कैरेट खाओगे, आप एप्पल खाओगे, आप हेल्दी खाना खाओगे, तो आपकी बॉडी ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स लेगी एंड आपको ग्रोथ करने में मदद करेगी। उसी प्रकार अगर आप जंक खाओगे तो आपकी बॉडी कम न्यूट्रिएंट्स लेगी और आप कम तरीके से ग्रो करोगे। तो ये समझना है कि न्यूट्रिशन एक तरीका है, एक बॉडी का मैकेनिज्म है, हर ऑर्गेनिज्म का अलग-अलग तरीका होता है खाने को यूटिलाइज करना एंड उसको ग्रोथ में मदद करना। Is that clear students? लेकिन न्यूट्रिशन के अंदर क्या रहते हैं जो उसको हेल्दी या बैड बनाता है? उसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहती है, वो है न्यूट्रिएंट्स। क्या रहते हैं स्टूडेंट्स? वो रहते हैं न्यूट्रिएंट्स। एक इंसान को अच्छी ग्रोथ के लिए, अच्छी हेल्दी, एक बच्चे को हेल्दी ग्रोथ के लिए क्या चाहिए रहते हैं? न्यूट्रिएंट्स चाहिए रहते हैं। एंड वो न्यूट्रिएंट्स कौन से होते हैं?
Carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals. और वाटर तो असेंशियल होता ही है। सो स्टूडेंट्स, ये सारी चीजें क्या है? ये सारे असेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं जो ग्रो करने में आपको मदद करते हैं। तो Nutrition हमने क्या देखा? Nutrition क्या होता है students? Nutrition is the mode of taking food by an organism and its utilization by the body. Ma'am ने क्या समझाया कि आपने, आपने क्या लिया? आपने ये सारा न्यूट्रिएंट्स, ये सारे न्यूट्रिएंट्स जो किस में अवेलेबल रहते हैं? आपके फूड में। तो ये सारी हेल्दी चीजें, हेल्दी चीजों में मैम ने क्या बताया? कार्बोहाइड्रेट्स, कार्बोहाइड्रेट्स एंड और क्या रहना चाहिए? फैट्स, प्रोटीन्स, विटामिन्स, मिनरल्स। तो ये सारी चीजें कहाँ अवेलेबल रहती है? आपके फूड में। एंड ये जब एक ऑर्गेनिज्म, एक ऑर्गेनिज्म या प्लांट, देखो स्टूडेंट्स हम दोनों चीजों के बारे में बात करेंगे। ये न्यूट्रिएंट्स अगर हम यूटिलाइज करेंगे, हम एक इंडिविजुअल, एक बड़े फुली ग्रोन कैसे हो पाए? हम छोटे बच्चे थे, छोटे बच्चे से हम बड़े बड़े कैसे बने? क्योंकि हमारी मम्मी ने हमें ज़बरदस्ती अच्छा खाना खिलाया, हेल्दी खाना खिलाया, जंक खाने के लिए मना करा, तो हमने ये न्यूट्रिएंट्स का यूटिलाइजेशन करा, हमारी बॉडी ने ये सारी अच्छी अच्छी चीज़ें यूटिलाइज करी एंड हमारी ग्रोथ में मदद करी। उसी तरीके से अगर प्लांट को भी हम अच्छे न्यूट्रिएंट्स देंगे तो वो अच्छे से ग्रो करेंगे। आप आसपास देखते होंगे कि कुछ प्लांट्स होते हैं जो बहुत ही अच्छे बड़े से होते हैं, उनमें बहुत ही प्यारे फ्लावर्स रहते हैं, कलरफुल फ्लावर्स रहते हैं, फ्रूट्स देते हैं, वेजिटेबल्स देते हैं, लेकिन वही कुछ प्लांट्स जो डीके डेड से पड़े रहते हैं। तो वो डिफरेंस क्या है? न्यूट्रिएंट्स का। जिन प्लांट्स को अच्छे से Nutrition मिलता है वो अच्छी तरीके से ग्रो, ग्रो करेंगे, एंड उसी जगह जिन प्लांट्स को बहुत ही कम Nutrition मिलेगा वो धीरे धीरे स्लोली या ग्रो ही नहीं करेंगे। तो Nutrition बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है एक ऑर्गेनिज्म को ग्रो करने के लिए। Is that clear? तो हमने अभी तक देखा कि Nutrition जरूरी रहता है एक ऑर्गेनिज्म को ग्रो करने के लिए। डेफिनेशन बहुत ही आसान है। तो डेफिनेशन क्या है? It is the mode of taking food by an organism and utilization by the body is known as nutrition. And nutrients क्या होंगे? Nutrients essential components of the food हैं जो जरूरी रहते हैं किसके लिए? आप बताइए, ग्रोथ के लिए। वेरी गुड। तो इतना हमें क्लियर है कि Nutrition क्या होता है एंड न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं।
हमने न्यूट्रिएंट्स के बारे में भी देख लिया। न्यूट्रिएंट्स कौन-कौन से देखे हमने? Carbohydrates, proteins, fats, vitamins, mineral and water. ये सारे इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट्स हैं जो फूड में प्रेजेंट होने चाहिए आपकी बेटर ग्रोथ के लिए। सो, इतना हमें क्लियर हो गया कि न्यूट्रिएंट्स और Nutrition क्या है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखते हैं टाइप ऑफ Nutrition। Nutrition दो तरीके का होता है। पहला होता है ऑटोट्रॉफिक Nutrition, पहला होता है ऑटोट्रॉफिक Nutrition, दूसरा होता है हेटरोट्रॉफिक Nutrition। क्या होता है स्टूडेंट्स? हेटरोट्रॉफिक Nutrition। अब स्टूडेंट्स आपको ये कैसे समझना है? ऑटो का मतलब क्या होता है? ऑटो का मतलब होता है सेल्फ। वो ऑर्गेनिजम्स जो अपना फूड खुद से बना सकते हैं उनको हम क्या कहते हैं? ऑटोट्रॉफ्स। और उस Nutrition को क्या कहेंगे? Autotrophic Nutrition। For an examples क्या हुए? हमारे प्लांट्स। क्या हुए? हमारे प्लांट्स। आप देख सकते हो एक प्लांट है, उसके पास क्या है? सॉइल है। सॉइल में उसकी रूट्स रहती हैं। रूट्स की मदद से वो सारे न्यूट्रिएंट्स अब्जॉर्ब करता है एंड अपने प्लांट को देता है, जिसकी मदद से वो हमें खाना प्रोवाइड कर पाते हैं। तो ऑटोट्रॉफ्स क्या हुए? आपको वो सिंपल है, Science इतनी आसान है my dear students कि अगर आप चीजों को ब्रेक डाउन करेंगे तो आपको रटना ही नहीं पड़ेगा, अपने आप ही चीजें याद हो जाएँगी। तो ऑटो का मतलब क्या हुआ? सेल्फ, खुद से। वो ऑर्गेनिजम्स जो खुद से फूड बना सकते हैं उनको हम कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स, और Nutrition को क्या कहेंगे? Autotrophic Nutrition। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल क्या हुआ? हमारे प्लांट्स एंड ट्रीज। अब स्टूडेंट्स प्लांट्स कैसे बनाते हैं फूड? तो हमें पता है plant with the help of sunlight, carbon dioxide and various other minerals generate their या सिंथेसाइज their own food. तो वो ऑर्गेनिजम्स जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से या लाइट की एनर्जी से, फोटोसिंथेसिस की मदद से, जिसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, आपको बिल्कुल डरने की बात नहीं है। फोटोसिंथेसिस मैं आपको इतने अच्छे समझाऊँगी कि आपको अपने आप ही समझ आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो सनलाइट, लाइट, इनऑर्गेनिक चीजों की मदद से अपना फूड खुद ही जनरेट कर सकते हैं, उनको हम कहते हैं ऑटोट्रॉफ्स एंड Nutrition को कहते हैं ऑटोट्रॉफिक Nutrition। अब आते हैं हेटरोट्रॉफ्स, जैसे हम लोग हैं, हम हैं एनिमल्स हैं, हमें क्या चाहिए? हमें प्लांट्स चाहिए, हमें फ्रूट चाहिए, वेजिटेबल्स चाहिए, मीट चाहिए, चिकन चाहिए, एनिमल चाहिए, ताकि हम खाना खा पाए। हमें तो, हमारे पास भी ऑक्सीजन है, हमारे पास भी कार्बन डाइऑक्साइड है, हमारे पास भी सॉइल है, क्या हम अपना फूड खुद जनरेट कर सकते हैं? नहीं कर सकते।
क्यों स्टूडेंट्स? क्योंकि हम हेट्रोट्रॉफ्स हैं, हमें ऑटोट्रॉफ्स या दूसरे ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट होना पड़ता है अपने फूड के लिए। तो कितना आसान हुआ, हेट्रोट्रॉफ्स वो ऑर्गेनिजम्स हुए जिनको दूसरे चीजों पे डिपेंडेंट होना पड़ता है ताकि उन्हें खाना मिल पाए। Is that clear? For an examples mushrooms, human beings, animals, हम सभी को क्या चाहिए? दूसरे ऑर्गेनिजम्स की मदद चाहिए ताकि हमें खाना मिल पाए। Is that clear? तो टाइप ऑफ न्यूट्रिशन दो टाइप के होते हैं, autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो अपना खाना खुद जनरेट कर पाते हैं, खुद प्रोड्यूस कर पाते हैं। हेट्रोट्रॉफ्स वो होते हैं जो अपना खाना खुद नहीं प्रोड्यूस कर पाते, उनको दूसरे ऑर्गेनिजम्स का नीड रहता है ताकि वो अपना खाना मिल पाए। Is that clear? तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनको दूसरे ऑर्गेनिजम्स पे डिपेंडेंट रहना पड़ता है ताकि उन्हें अपना न्यूट्रिशन मिल पाए, वो होते हैं हेट्रोट्रॉफ्स। Is that clear? तो ये क्लियर हो गया ऑटोट्रॉफ्स एंड हेट्रोट्रॉफ्स क्या होते हैं। अब आ जाते हैं स्टूडेंट्स, मिनरल्स क्या होते हैं। प्लांट, अगर मैं आपको प्लांट के बारे में बताऊं तो प्लांट फॉर एन एग्जाम्पल ये रहा मेरा प्लांट, ठीक है, ये रहा मेरा प्लांट। आ जाओ, तो यहां पे मैं बना लेती हूं अपना प्यारा सा प्लांट। ये है मेरा plant, this is my plant. ये है मेरे प्लांट के लीव्स, ठीक है, ये है मेरे प्लांट के लीव्स, ये है मेरे प्लांट के फ्लावर्स। तो ये रहे मेरे प्लांट के फ्लावर्स। एंड प्लांट किसमें ग्रो करता है? सॉइल के अंदर। तो यहां मैं बना देती हूँ सॉइल, तो ये रही सॉइल। एंड इसी के अंदर क्या रहते हैं स्टूडेंट्स? रूट्स रहते हैं। क्या रहते हैं? रूट्स रहते हैं जो सॉइल में एम्बेडेड रहते हैं। अब आ जाते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज पे कि ये मिनरल क्या है। आपको पता होना चाहिए कि जो सॉइल रहती है, जो सॉइल रहती है इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स रहते हैं। वो एलिमेंट्स क्या है? पोटेशियम। क्या है? पोटेशियम। वो एलिमेंट्स क्या है? नाइट्रोजन। क्या है? Nitrogen and sulphur, and sulphur. तो आपको ये याद रखना है कि सॉइल के अंदर इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स प्रेजेंट रहते हैं, जैसे नाइट्रोजन, पोटेशियम, फॉस्फोरस, सल्फर और क्या? फॉस्फोरस।
phosphorus. तो ये सारे एलिमेंट्स प्रेजेंट रहते हैं सॉइल के अंदर। हमारे जो प्लांट के रूट्स रहते हैं वो सारे इन एलिमेंट्स को अब्जॉर्ब कर लेते हैं एंड अपने पूरे प्लांट में ट्रांसपोर्ट कर देते हैं ताकि उनके पास एनर्जी आ जाए, फूड आ जाए एंड वो अपना फूड को प्रोड्यूस कर पाए। तो हमने पता चला कि प्लांट को मिनरल क्या-क्या चाहिए सॉइल से, phosphorus, nitrogen, potassium and sulphur. Then plants को और क्या इंपॉर्टेंट चीज चाहिए? लाइट। क्या चाहिए? सनलाइट। प्लांट को चाहिए सनलाइट एंड प्लांट को और क्या चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या चाहिए? कार्बन डाइऑक्साइड, जिसका फॉर्मूला क्या होता है? CO2। क्या होता है? CO2, जिसको हम कहते हैं कार्बन डाइऑक्साइड। और इन्हीं सारी चीजों की मदद से प्लांट अपना फूड खुद प्रोड्यूस कर पाता है। तो हमने क्या समझा कि प्लांट क्या है? ऑटोट्रॉफ। प्लांट क्या है? ऑटोट्रॉफ। एंड ऑटोट्रॉफ्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स? जो अपना खाना खुद प्रोड्यूस कर पाते हैं। वो अपना खाना खुद कैसे प्रोड्यूस करते हैं? क्योंकि सॉइल के अंदर बहुत सारे मिनरल्स प्रेजेंट रहते हैं। कौन-कौन से मिनरल्स प्रेजेंट रहते हैं? Potassium, sulphur, phosphorus, nitrogen and water, and water. तो ये सारी चीजें जब सॉइल से प्लांट के रूट अब्जॉर्ब करते हैं, सनलाइट और कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से क्या प्रोड्यूस करते हैं? फ्लावर या फ्रूट। Is that clear? तो इतना आसान था बस ये समझना कि प्लांट अपना फूड कैसे प्रोड्यूस कर पाता है। Is that clear students? अब वापस आ जाते हैं हम कि व्हाट आर मिनरल एलिमेंट्स। ये मिनरल एलिमेंट्स हैं क्या? A large number of inorganic elements. तो जो मिनरल एलिमेंट्स रहते हैं वो क्या रहते हैं स्टूडेंट्स? इनऑर्गेनिक एलिमेंट्स रहते हैं, जो बहुत ही असेंशियल, जो बहुत असेंशियल का मतलब क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं for all the life processes. Plant को जिंदा रखने के लिए, प्लांट को खाना बनाने के लिए, प्लांट को सर्वाइव करने के लिए ये सारे एलिमेंट्स बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी रहते हैं। Hence they should be taken into diets in adequate amount. इसीलिए प्लांट्स को सॉइल के अंदर ये सब कुछ मिलना बहुत ज़रूरी है। मैंने आपको बताया कि आपने कभी सोचा है कि कौन वो प्लांट्स कुछ जो बहुत ही बड़े हो जाते हैं और उसी जगह कुछ प्लांट्स रहते हैं जो छोटे से रह जाते हैं, ग्रो ही नहीं कर पाते या डेड हो जाते हैं, क्योंकि जो बड़ा वाला प्लांट रहता है जिसमें हेल्दी फ्रूट्स एंड फ्लावर्स रहते हैं उसको बहुत सारा न्यूट्रिएंट्स मिला रहता है, लेकिन वही प्ला-, फ्लावर या वही प्लांट जिसको बिल्कुल कम न्यूट्रिएंट्स मिला है वो ग्रो ही नहीं कर पाता। तो ये सारे मिनरल एलिमेंट्स बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल होने चाहिए प्लांट के पास, ताकि वो अपना सर्वाइवल या लाइफ प्रोसेसेस अच्छे से कर पाए।
अगर इनमें से किसी भी चीज़ की डेफिशिएंसी हो जाए या कमी हो जाए और वो चीज़ प्लांट को ना मिले तो प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा और वो क्या शो करेगा? एबनॉर्मल ग्रोथ शो करेगा। तो इन सब चीज़ों का प्लांट को मिलना एडिक्वेट, एकदम सही अमाउंट में बहुत ज़रूरी है। अगर ये सारी चीज़ें हल्की सी भी कम हो जाएं या कोई एक चीज़ भी कम हो जाए तो प्लांट एबनॉर्मल ग्रोथ शो करेगा। आपको पता है अभी तक 105 मिनरल्स है इस, अ, टोटल वर्ल्ड में एंड प्लांट्स 60 टू 65 मिनरल्स यूज करते हैं। एंड एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको कोई ड्रेस पसंद है तो आपको ज़रूरी नहीं है कि आपकी फ्रेंड को भी वो ड्रेस पसंद है। आपको कोई कलर पसंद है, ज़रूरी नहीं है आपकी फ्रेंड को भी पसंद है। आपको मैंगो पसंद है, आपकी फ्रेंड को बनाना पसंद हो सकता है, स्ट्रॉबेरी हो सकता है। तो हर इंसान की अलग-अलग प्रेफरेंस रहती है टू ग्रो। उसी तरीके से प्लांट ज़रूरी नहीं है सारे मिनरल्स यूटिलाइज करें, हर प्लांट को अलग-अलग मिनरल की रिक्वायरमेंट रहती है ताकि वो ग्रो कर पाए। दे नाउ ये जो 60 टू 65 मिनरल्स अवेलेबल रहते हैं, ये क्या रहते हैं? ये अब्जॉर्ब होते हैं प्लांट्स के with the help of roots. तो ये सारे मिनरल्स प्लांट अब्जॉर्ब करता है रूट से, जो कहाँ रहती है? सॉइल के अंदर। अब different species of plants take up different nutrients. हर स्पीशी अलग-अलग न्यूट्रिएंट्स का यूटिलाइजेशन करती है। अगर उसको मिनरल को फास्फोरस पोटेशियम की ज़्यादा ज़रूरत है तो वो उसका यूज़ करेगी, किसी को नाइट्रोजन सल्फर की ज़्यादा यूज़ है तो वो उसका यूज़ करेंगी। तो मेरे कहने का ये मतलब है कि हर प्लांट की रिक्वायरमेंट अलग-अलग होती है एंड अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो मिनरल्स का यूटिलाइजेशन करते हैं। नाउ ये सारी चीजें जरूरी क्यों हैं? ताकि प्लांट एक हेल्दी ग्रोथ कर पाए। इज दैट क्लियर? चलिए now certain minerals like phosphorus, magnesium, ये बहुत जरूरी रहते हैं। किसके लिए? ग्रोथ के लिए, रिप्रोडक्शन के लिए। रिप्रोडक्शन मतलब फ्लावर बनाना, फ्रूट बनाना, हेल्दी लीव्स बनाना। तो ये सारी चीजें के लिए फास्फोरस एंड मैग्नीशियम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हमारे प्लांट्स को वाटर और सॉइल अच्छी ना मिले तो भी वो ग्रो नहीं कर पाएंगे। वाटर तो बहुत ही ज़्यादा एसेंशियल है इन मिनरल्स के यूटिलाइजेशन के लिए। तो वाटर एंड सॉइल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है एक प्लांट को हेल्दी तरीके से ग्रो करने के लिए। इज दैट क्लियर? चलिए अब हम ये समझते हैं कि मैक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या रहते हैं। मैंने आपको क्या बताया कि Science इतनी आसान है कि आपको बस वर्ड को ब्रेक डाउन करना है एंड आप समझ जाएंगे। अब आप मुझे बताइए ये मैक्रो मतलब क्या होता है? मैक्रो मतलब बहुत ज्यादा बड़ा। मैक्रो का मतलब क्या होता है? लार्ज। एंड माइक्रो का मतलब क्या होता है? माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल। तो माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल।
अब मिनरल्स क्या है? मैंने आपको बताया, वो न्यूट्रिएंट्स जो प्लांट को ज़रूरी रहते हैं ताकि वो हेल्दी हेल्दी तरीके से ग्रो कर पाए। तो ऐसे न्यूट्रिएंट्स, ऐसे मिनरल्स जो प्लांट को लार्ज क्वांटिटी में चाहिए, उनको हम क्या कहेंगे? मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। एंड ऐसे मिनरल्स एंड न्यूट्रिएंट्स प्लांट को स्मॉल क्वांटिटी में चाहिए, उनको हम क्या कहेंगे? माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो कौन कौन से हैं मैक्रोन्यूट्रिएंट्स? ये है phosphorus, carbon, sodium, nitrogen, potassium, magnesium, hydrogen, calcium and oxygen. इसके अलावा भी इंपॉर्टेंट है, बस आपको याद रखना है फॉस्फोरस, आपको याद रखना है phosphorus, potassium, calcium, sulphur, nitrogen. ये सारी चीजें प्लांट को बहुत ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए रहती है, इसलिए इनको हम क्या कहते हैं? मैक्रोन्यूट्रिएंट्स। एंड उसी तरीके से आयरन, बोरॉन, निकल, मैंगनीज, ये प्लांट को बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए रहते हैं, इसीलिए हम इनको क्या कहते हैं? Micro minerals. Is that clear? तो बिल्कुल भी डरने की बात नहीं है, आपको बस ये देखना है कि कौन सी चीजें प्लांट को ज्यादा क्वांटिटी में चाहिए। वो चाहिए हमारे phosphorus, potassium, sulphur and nitrogen. And कौन सी चीजें कम चाहिए? वो चाहिए बोरॉन, मैंगनीज। तो ये सारी चीजें प्लांट को बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए, तो इसीलिए हम इन्हें कहेंगे माइक्रो मिनरल्स। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हमने ये कंसेप्ट भी समझ लिया कि मैक्रो मिनरल्स क्या है एंड माइक्रो मिनरल्स भी क्या है। अब हम आगे बढ़ते हैं। मेरे सेशन में हमेशा आपको कुछ अलग मिलेगा, तभी तो आप बाकी बच्चों से अलग हो पाओगे, तभी तो आप कह पाओगे कि आप मैग्नेट ब्रेन स्टूडेंट्स हैं। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो है व्हाट इज हाइड्रोपोनिक्स। थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा कि ये हाइड्रोपोनिक्स क्या है। कभी आपने सुना है इसके बारे में? तो मैंने आपको क्या बताया, साइंस इतनी आसान है students, all you have to do is just break down the word hydro. Hydro का मतलब क्या होता है? हाइड्रो एनर्जी, हाइड्रोलिक एनर्जी। क्या होता है हाइड्रो का मतलब? वाटर। हाइड्रो का मतलब होता है वाटर। तो ऐसे प्लांट्स जो हम पानी की मदद से ग्रो करते हैं उसको हम क्या कहते हैं? हाइड्रोपोनिक्स। तो plants grown in water not soil, इनको हम सॉइल में नहीं ग्रो करते, इनको हम पानी में ग्रो करते हैं, इसलिए इनको हम कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स। अब आप बताओ, वाटर में ग्रो करने से तो जरूरी नहीं है प्लांट ग्रो कर पाए, इसलिए हमें क्या ऐड करना पड़ेगा इसमें? बहुत ही सारे न्यूट्रिएंट्स। क्या ऐड करना पड़ेगा? बहुत ही सारे न्यूट्रिएंट्स। तो वो न्यूट्रिएंट्स जो प्लांट को सॉइल से मिलते थे, वो न्यूट्रिएंट्स हमने वाटर को दे दिए एंड उन प्लांट्स को हमने वाटर में ग्रो कर दिया, इसलिए हम उसे कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स। सो आज हमने क्या सीखा?
आज हमने सीखा कि प्लांट्स को न्यूट्रिएंट्स चाहिए, वो होते हैं दो टाइप के, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स जो प्लांट को बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए रहते हैं, एंड हमने पढ़ा माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जो प्लांट को बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए रहते हैं। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से हैं students? Phosphorus, potassium, magnesium, nitrogen, sulphur, ये सारी चीजें प्लांट को बहुत ज्यादा चाहिए रहती हैं। बोरॉन, कार्बन, मैंगनीज प्लांट को बहुत ही कम क्वांटिटी में चाहिए रहती हैं। उसके अलावा हमने पढ़ा कि न्यूट्रिशन दो टाइप का होता है, कौन सा होता है? Autotrophic nutrition and heterotrophic nutrition. Autotrophic nutrition वो होता है जो ऑर्गेनिज्म अपना फूड खुद प्रोड्यूस कर पाते हैं। हेटेरोट्रॉपिक वो होते हैं जो किसी और ऑर्गेनिज्म पे डिपेंडेंट रहते हैं और वो अपना फूड खुद प्रोड्यूस नहीं कर पाते। तो आज के सेशन में हमने ये समझा कि Mode of Nutrition क्या होता है, न्यूट्रिशन क्या होता है, न्यूट्रिएंट्स क्या रहते हैं, एंड ये सारी चीजें ग्रोथ के लिए प्लांट हो, एनिमल हो, ह्यूमन बीइंग हो, इन सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। अब स्टूडेंट्स आपके लिए मेरे पास एक होमवर्क क्वेश्चन है, आपके लिए मेरे पास एक होमवर्क क्वेश्चन है, वो है कि आपको नेक्स्ट सेशन में या इसी सेशन के कमेंट सेक्शन में मुझे बताना है कि what are photoheterotrophs, what are photoheterotrophs. अब मैं चाहती हूं कि सारे ही बच्चे जो ये वीडियो देख रहे हैं मुझे अभी कमेंट सेक्शन में बताएं कि फोटोहेटेरोट्रॉफ्स क्या होते हैं, एंड नेक्स्ट वीडियो में हम इसके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। सो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हमने देख लिया है Mode of Nutrition क्या हो। इसी के साथ स्टूडेंट हम अपने सेशन का एंड करते हैं। सेशन एंड करने से पहले मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains प्रोवाइड करता है हाई क्वालिटी एजुकेशन किंडरगार्टन से लेके क्लास 12 तक, एंड वो भी एकदम free of, free of cost student, सब कुछ एकदम फ्री में अवेलेबल है। Magnet Brains इंग्लिश नहीं हिंदी मीडियम के भी सारे कोर्सेज अवेलेबल करता है। UP board, CBSE board, Delhi board, Bihar board, MP board, इन्हीं सब सारी चीज़ों की चीज़ें अवेलेबल रहेंगी Magnet Brains पे। Magnet Brains की वेबसाइट भी है जो है www.magnetbrains.com, आपको बस जाना है एंड हमारे, अ, सारे वीडियोस, कंटेंट सभी कुछ अरेंज्ड हैं। एंड अगर आप चाहें तो Magnet Brains की E-Notes, ई बुक्स भी अवेलेबल करवा सकते हैं। आपको बस जाना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे गिवन जो लिंक है उसको क्लिक करना है एंड आपके पास आपकी बुक्स आ जाएंगी। So students, Magnet Brains believe करता है high quality education and that too एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको बस Magnet Brains को फॉलो करना है, मेरे नए नए वीडियो के लिए अपडेटेड रहना है। Stay tuned students and have a nice day.